नमस्कार दोस्तो, मैं हूं सुनीता प्रजापति, लेकर आई हूं अपना शो जासूस या जर्नलिस्ट। दोस्तो आपने पुलिस के ऊपर बहुत सारे आरोप लगते हुए सुने होंगे और देखे भी होंगे, पर ऐसे नहीं जैसे कि इस घटना में हुआ। मतलब पीड़ित ने जिस चीज़ का आरोप लगाया वही उस पीड़ित के साथ हुआ। तो दोस्तो ये वीडियो अंत तक जरूर देखें, अगर आपको पसंद आए तो लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, और हाँ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलें। दोस्तो मामला कबरई थाना क्षेत्र का है, जहां पर एक क्रेशर व्यापारी इंद्रकांत त्रिपाठी ने 7 सितंबर को एक वीडियो वायरल किया था, जिसमें पूर्व एसपी मणिलाल पाटीदार के ऊपर 6 लाख रुपए घूस लेने के आरोप लगाए थे। ना दे पाने पर फर्जी मुकदमे में फंसाने और जान का खतरा भी बताया था। इंद्रकांत त्रिपाठी 9 सितंबर को प्रेस कॉन्फ्रेंस करने वाला था, जिसमें पुलिस के अवैध वसूली और काले कारनामे उजागर करने के दावे करता था। 9 सितंबर के पहले ही इंद्रकांत त्रिपाठी को 8 सितंबर को गोली लगी घायल अवस्था में जिला अस्पताल लाया गया, जहां पर हालत गंभीर होने की वजह से डॉक्टरों ने कानपुर रेफर कर दिया। इंद्रकांत त्रिपाठी के भतीजे कमलकांत त्रिपाठी ने बताया कि इंद्रकांत त्रिपाठी क्रेशर व्यापारी और विस्फोटक पदार्थ की मैगजीन चलाता था। दो दिन पहले ही महोबा एसपी ने 6 लाख रुपए घूस मांगी थी। जब व्यापार चलता था तो पैसे देते थे, अब व्यापार नहीं चलता इसलिए पैसे देना बंद कर दिए हैं, इसलिए इन दोनों के बीच में कुछ हो गया है। दो दिन पहले ही चाचा ने एसपी से एक जान का खतरा बताया था। साथ ही ब्रह्मदत्त तिवारी और सुरेश सोनी के साथ मिलकर महोबा एसपी उनकी हत्या करवा सकता है, ऐसे सोशल मीडिया पर पोस्ट भी डाली थी। अगले दिन यानी 8 सितंबर को हमें दोपहर में सूचना दी गई कि तुम्हारे चाचा की गाड़ी रोड पर खड़ी है। जब हम मौके पर पहुंचे और देखा तो चाचा को गोली लगी, घायल अवस्था में खून बह रहा था। हम जल्दी से गाड़ी में लेकर जिला अस्पताल लेकर आए। इंद्रकांत के भाई रविकांत ने बताया कि हमारे भाई की महोबा एसपी ने माफियाओं से मिलकर हत्या करवाई है, जिससे पुलिस के काले कारनामा उजागर ना हो सके। जब भी कोई नेता हमसे मिलने आता है तो पुलिस उनको रोक लेती है। साथ ही रात को इंद्रकांत के पार्टनरों को चोरी से उठाने की कोशिश करती है।
घटना सर जो है, हमारे चाचा कहीं से आ रहे थे तो गाड़ी में जो है डले मिले हैं, उनके गले में गोली का निशान है और खून निकला हुआ है। अभी दो दिन पहले एसपी साहब से जो है जैसा भी इनका हो गया हो, एक सुरेश सोनी है और ब्रह्मदत्त जो है बीडी महाराज कहलाते हैं, उनके द्वारा इन्होंने अभी जो है सूचना दी थी कि हमें जान से मारने की कोशिश की जाएगी इन लोगों की वजह से।
क्या लगता है आपको किसने क्या किया इनके साथ?
अब ये तो जो है मैंने नहीं देखा।
आपको कैसे जानकारी मिली कि ये कहाँ पर है, कौन सी जगह मिले ये?
कहाँ से आ रहे थे?
ये जो है हमारे मित्र के फ़ोन आया तो हमारे जो है मित्र और भतीजे भग के गए, वहाँ से गाड़ी से जो है इनको जो है धर के लेके आए यहाँ महोबा जिला अस्पताल में,
कहाँ पर?
किस किस अवस्था में पाए गए थे?
कहाँ मिले किस जगह पर?
नौदार नौ नहदौरा रोड के पास।
अच्छा किस बात को लेकर पुलिस से बहस चल रही थी?
खींचतानी।
ये बात चल रही थी कि ये बिजनेस वाला जो है बिजनेस चल रहा था तो सुरेश सोनी जो है इसमें आए दिन जो है परेशान करता रहता है हमारे जो है चाचा को बिजनेस के विषय में। और जो है चाचा ने उनसे कहा कि देखिए हमको टार्चर मत कराइए, इस महीने से हमारा काम भी बंद है। फिर भी इन्होंने जो है एसपी साहब के द्वारा इनको टार्चर करवाया और पुलिस इनके घर गई तो पुलिस से उनने कहा कि देखिए साहब हम जब काम बंद किए हैं तो किस उसका पैसा दें हम महीना।
क्या बिजनेस करते थे ये?
ये बिजनेस जो है इनके क्रेशर थी और एक्सप्लोसिव जो है दानामेंट का जो है ये काम करते थे।
अच्छा कितना पैसा मांगा जा रहा था पुलिस द्वारा?
इन्होंने जो है छः लाख रुपए बताए चाचा ने।
इस पूरे मामले को लेकर जब हमने अलग-अलग तरह से लोगों से गोपनीय तरीके से बातचीत की तो कुछ और ही निकल कर आया। कुछ लोग दबी जुबान से बोल रहे थे कि इंद्रकांत त्रिपाठी जिस हालत में मिला था उस हालत को देखकर ऐसे नहीं लग रहा है कि कोई दूसरे व्यक्ति ने उनको गोली मारी है, बल्कि ऐसे लग रहा है कि उन्होंने खुद को अपने आप को गोली मार ली है। क्योंकि अगर बाहरी व्यक्ति कोई गोली मारता तो सिर्फ एक गोली ही क्यों मारता, और भी गोली मार सकता था जिससे उनकी मौत हो जाती। उनकी गाड़ी में खून के छींटे भी मिलने चाहिए, पर ऐसा कुछ नहीं था। उनकी गाड़ी को देखकर ऐसे लगा था कि जैसे खड़ी गाड़ी में किसी ने गोली मारी है। एक आईपीएस अधिकारी इतनी बड़ी घटना का अंजाम नहीं दे सकता है। यह पूरी रची रचाई एक साजिश है। दिखावे के लिए गोली मारना चाह रहे थे, पर धोखे से गोली किसी नस में लग गई, जिसके चलते इलाज के दौरान उनकी मौत हो गई। हालांकि यह एक एसआईटी टीम के जांच का विषय है, टीम जांच कर रही है। एक हफ्ता के बाद भी एसआईटी टीम के हाथ अभी कुछ भी ऐसा नहीं लगा है। कुछ लोगों ने यह भी कहा कि पुलिस जांच के लिए इंद्रकांत का तमंचा मांग रही थी, पर परिवार वालों ने नहीं दिया। यह कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो कबाड़ में पड़ी होगी, यह बल्कि एक ऐसी चीज़ है जो एक स्थानीय जगह पर रखी होगी। कुछ लोगों ने यह भी कहा कि इंद्रकांत त्रिपाठी को पीछे से पाँच फीट दूरी से गोली मारी गई है। अगर हम इस घटना को लेकर अपनी राय दें और उस समय के माहौल की बात करें तो एकदम हिंदी फिल्मों की तरह था, जैसे कि घायल जिला अस्पताल पहुंचा नहीं और मीडिया कर्मी उसके साथ ही जिला अस्पताल पर मौजूद हो गए। घायल की गाड़ी पहुंचने पहुंचती उससे पहले ही स्ट्रेचर गाड़ी गेट पर लग गई घायल को अंदर ले जाने के लिए। इंद्रकांत अंदर पहुंचा, डॉक्टर ने देखने इलाज करते उसके पहले उनका रेफर कागज और एम्बुलेंस लग गई।
मतलब 20 मिनट में ही सब कुछ होने के बाद इंद्रकांत को कानपुर रेफर कर दिया गया। सवाल ये उठ रहा है कि अगर इंद्रकांत ने खुद को गोली मारी तो पोस्टमार्टम रिपोर्ट पाँच फीट दूर और पीछे से गोली चलने की कैसे बता रही है? और अगर पीछे से गोली मारी है तो इंद्रकांत की गाड़ी में पीछे वाली सीट पर ही गोली कैसे मिली? जब इंद्रकांत को जान का खतरा था तो इंद्रकांत ऐसे खुलेआम कैसे घूम रहा था? जब उसने सोशल मीडिया पर पोस्ट डाला, पोस्ट के बाद उसके दोनों मोबाइल ऑफ जा रहे थे। पोस्ट में शंका जताई थी कि दो दिन के अंदर ही मेरी हत्या हो सकती है, तो दो दिन के अंदर ही उसको गोली क्यों लगी? उसके मोबाइल तो ऑफ थे। आखिर पुलिस प्रशासन किसी भी नेता को पीड़ित परिवार से क्यों नहीं मिलने दे रही है? यह नाकाबंदी किसके लिए है? अपराधियों के लिए या अपनों के लिए? एक हफ्ता बीत जाने के बावजूद भी एसआईटी और पुलिस की टीम के हाथ खाली क्यों हैं? पुलिस, एसआईटी टीम पूर्व एसपी मणिलाल पाटीदार और कबरई पूर्व एसओ देवेंद्र शुक्ला से पूछताछ क्यों नहीं कर रही है? सवाल ये भी उठ रहा है कि आखिर दो महीने तक इंद्रकांत त्रिपाठी ने एसपी को पैसा किस चीज़ का और क्यों दे रहा था? इंद्रकांत की मौत का जिम्मेदार कौन? पुलिस प्रशासन, पूर्व एसपी, इंद्रकांत स्वयं, उसके करीबी या अन्य कोई? क्या पुलिस इंद्रकांत की मौत का खुलासा कर पाएगी? आखिर एक हफ्ता बीत जाने के बाद भी एसआईटी टीम और पुलिस के हाथ अपराधी से दूर क्यों हैं? तो दोस्तों, ये पूरा वीडियो खुलासा देखने के लिए आप बने रहिए मेरे साथ। अगर इस वीडियो से जुड़े या इस घटना से जुड़े आपके पास कोई भी सवाल सुझाव है तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए, ताकि मैं अगले एपिसोड में उनको शामिल कर सकूं। तो अभी के लिए इतना ही। अगले एपिसोड में हम फिर मिलते हैं नए सवालों के साथ में। तो दीजिए इजाज़त, नमस्कार।